टाइम ही कौन दे बॉस नौकसारी है मतलब। झगड़ा नहीं बोलिए दस मिनट ही कोनी है कने। मैं कोई फोकट में आयोड़ो क्या भाई? मैंने पैसा नहीं लिया है, एक रुपया नहीं लिया यहाँ आने का।
दोस्तों, विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय नागौर को यदि आपको वाकई में देखना है तो इस वीडियो को पूरा देखिए। हम शुरुआत करेंगे उपचार केंद्र से, जहां उपचार है वो किया जाता है। सर जी, यहाँ पर इस जगह पर अ, किस चीज़ का इलाज होता है गायों का?
ये उपचार पेटी है जहाँ ये कैंसर पीड़ित गोवंश है, उनके लिए दवाइयाँ, बैंडेज वगैरह जो भी होता है सारा इन कैंसर पीड़ित गायों के लिए यहाँ पे लग रखा है। जो सीरियस गाय आती है, जैसे ज़्यादा कैंसर पीड़ित हो तो उनका ऑपरेशन भी होता है और ट्रीटमेंट डेली इनका बैंडेज होता है। इतनी दुर्गंध देती है, डेली इनके बैंडेज चेंज करनी पड़ती है।
ये कैंसर वाली गायें हैं जो अभी जो कंपाउंडर साहब उन्होंने बताया, ये सारी जितने भी इस लाइन में जितनी भी गायें आपको दिख रही है, ये सारी की सारी कैंसर से पीड़ित हैं, जिनका इलाज उपचार रेगुलर यहाँ पर होता है। इस गौशाला में जो पहली गोवंश यहाँ पर आई थी, नंदा गौ माता का जो समाधि स्थल है यहाँ पर स्थित है और इसकी पूजा अर्चना दोनों समय यहाँ पर जो पुजारी हैं और जो बॉस हैं, हमारे बॉस वो करते हैं। तो जिससे इसका वीडियो आपने ज़रूर देखा होगा कहीं ना कहीं। तो इस समाधि स्थल को इस तरीके से बनाया गया है। दोस्तों, पूरे भारत में तीन काल भैरव के मंदिर है, जिसमें तीसरा सबसे बड़ा मंदिर नागौर की इस गौशाला में स्थित है। दोस्तों, विश्व का दूसरा ऐसा मंदिर है जिसमें काल भैरव की मूर्ति प्याला ग्रहण करती है, जिसे दारू का शराब का प्याला कहते हैं। तो ये भी एक अद्भुत चमत्कार इस मंदिर में देखने को मिलता है। ये तीन पैर वाली गोवंश का वार्ड है। यहाँ पर जितनी भी गोवंश आपको दिख रही है, यहाँ पर सभी के सभी तीन पैरों पर है, जिनका पैर किसी न किसी कारण से ग्रसित है, टूट गया है या किसी एक्सीडेंट के कारण इनको क्षति पहुंचे। यहाँ पर जो श्रद्धालु आते हैं वो भी इस पूरी गौशाला को देखने के लिए यहाँ पर घूमते हैं, क्योंकि 36 बीघा के अंदर इस गौशाला का निर्माण किया गया था और आज विश्व में नंबर वन है। तो विश्व स्तरीय गौ चिकित्सालय नागौर के अंदर 18 ऐसी एम्बुलेंस है जिस पर ये नंबर भी लिखे गए हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ तक उन घायल गोवंश को लाया जाता है जो चल नहीं सकती और मृत्यु की कगार पर होती है। जो ये नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, इस पर कॉल आता है कंट्रोल रूम के अंदर, कंट्रोल रूम से डायरेक्ट इनको भेजा जाता है। ऐसी 18 एम्बुलेंस यहाँ पर स्थित है। ये नंदीशाला है, यहाँ पर जो भी घायल नंदी है उनको लाया जाता है, जो आपको दिखाई दे रहा है। ये देखिए, कहीं ना कहीं किसी न किसी कारण से जिन नंदी को चोट आती है उनको यहाँ तक लाया जाता है। बहुत ज़्यादा घायल ये नंदी हैं जिनको यहाँ पर इलाज के लिए लेकर आया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट। के साथ साथ यहाँ पर जो पक्षी घायल मिलते हैं नागौर के आसपास या कहीं और से, तो यहाँ पर जो विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय यहाँ पर लेकर आया जाता है और कंपाउंडर और डॉक्टर की टीम इनका इलाज करती है। जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये पक्षी घायल हैं। दोस्तों, गोवंश के साथ साथ इस चिकित्सालय में यहाँ पर कछुए जो घायल मिलते हैं उनको भी इलाज के लिए लेकर आया जाता है। लोगों को पीने के लिए साफ पानी नहीं मिल रहा, यहाँ पर गोवंश के लिए आरओ का फिल्टर वाटर यूज किया जाता है। ये जो पानी आप देख रहे हैं ये आरओ से फिल्टर होकर गोवंश को पिलाने के लिए यहाँ पर यूज़ किया जाता है। देखिए इन्हीं के पास में ये ठाण टाइप ये सिस्टम बनाया गया है जिसमें आरओ का फुल फिल्टर वाटर यूज़ किया जाता है। तो अन्य पक्षियों के साथ साथ यहाँ पर आपको शुतुरमुर्ग भी दिखाई देगा जो घायल अवस्था में है और यहाँ तक पहुँचाया गया है किसी न किसी सज्जन के द्वारा। दोस्तों पूरी गौशाला को गाइड करने के लिए हमारे साथ जो सज्जन हैं, जो कर्मचारी हैं भंवरलाल जी, उनसे हम जानेंगे।
ये आपको जो जितने भी गौ गौशाला के अंदर विश्व स्तरीय गौ चिकित्सालय के अंदर गोवंश दिख रहे हैं, उन गौ माता के लिए मतलब विशाल का बांटा गोदाम है। इन गौ माता के लिए दलिया, गुड़, लापसी बनाने के लिए बाट है, तेल है, उसकी अत्यधिक सामग्री रखी हुई है। और जो भी आपको ये घायल पक्षी दिखे अभी, जो मोर है, कबूतर, हिरिया, हिरण, चिड़िया, खरगोश इत्यादि पक्षियों के लिए खाने के लिए अनाज भी रखा हुआ है। तो इन गौ माता के लिए मतलब है डेली सुबह और शाम गौ माता के लिए बांटा बनता है, तो उनके लिए इसके अंदर सामग्री रखी हुई है। यहाँ से गौ माता को दलिया पीस के वहाँ पर अपनी पच्चीस कड़े लगी हुई है। गौ माता के लिए डेली का अस्सी क्विंटल का बांटा बनता है, जो इसमें सामग्री अपन रखते हैं।
दोस्तों जो श्रद्धालु यात्री यहाँ पर पहुँचते हैं उनके लिए 50 से अधिक ऐसे कॉम्प्लेक्स बनाए गए हैं। घर में गोवंश या अन्य किसी पशु के लिए ऐसी व्यवस्था आपने नहीं देखी होगी। जो आवारा जो पशु यहाँ पर आते हैं, गोवंश आता है, उनके लिए देखिए छान कर इस कुत्तर को डाला जाता है और ये गोदाम एक अच्छी क्वालिटी का जो चारा होता है उसके लिए ये स्पेशली बनाया गया है। दोस्तों जिन 18 एम्बुलेंस की मैं बात कर रहा था जिन पर कॉल आता है, वो कॉल सबसे पहले इस कंट्रोल रूम के अंदर आता है और यहाँ से जो एम्बुलेंस के ड्राइवर होते हैं उनको ट्रांसफ़र किया जाता है और जो प्लेस उन्हें बताया जाता है वो लेकर एम्बुलेंस को चले जाते हैं। तो ये कंट्रोल रूम स्पेशली बनाया गया है। तो विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय नागौर के अंदर पांच राज्यों से बीमार गोवंश आते हैं, 500 गौशालाओं से भी बीमार गो, गोवंश है उनको यहाँ पर ट्रांसफ़र किया जाता है, जिसमें हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और मध्य प्रदेश। एक ऐसा मेडिकल इस गो चिकित्सालय के अंदर स्थित है जिसमें 60 से अधिक कर्मचारी कार्यरत हैं। तीन शिफ्ट के अंदर यहाँ पर काम होता है, दो शिफ्ट रात को और एक दिन को। दोस्तों 9 लाख रुपए से अधिक का खर्चा इस मेडिकल के अंदर आता है। पर मंथ इस मेडिकल के अंदर 9 लाख रुपए का खर्चा आता है। तो नीचे दिए गए नंबरों पर, स्क्रीन पर मैं नंबर दे रहा हूं, इस नंबर पर आप फ़ोन पे, गूगल पे कुछ भी कर सकते हैं। डायरेक्ट यहाँ आकर गौशाला को देखिए, दान कीजिए, पुण्य के भागी बनिए। इंसानों से अधिक यहाँ पर गोवंश का ध्यान रखा जाता है। डिजिटल एक्सरा मशीन यहाँ पर उपलब्ध है। जिन गायों को सबसे पहले लेकर आया जाता है, जिनकी टूट फूट होती है, जिसमें इस चित्र में दिखाया गया है, उनका एक्सरे यहाँ पर किया जाता है।
दोस्तों, जिस तरह आदमियों का ऑपरेशन होता है उसी तरीके से इस गो चिकित्सालय के अंदर गायों का ट्रीटमेंट होता है, ऑपरेशन होता है। जैसे कई तरह के ऑपरेशन यहाँ पर किए जाते हैं। जो डॉक्टरों की टीम है, जिनका जटिल ऑपरेशन होना होता है, उनको यहाँ पर लेकर आया जाता है और डॉक्टरों की टीम इस कार्रवाई को पूर्ण करती है। श्री श्री 1008 कुशालगिरी जी महाराज का जो विश्राम स्थल है, जहाँ पर कुशालगिरी जी महाराज बैठकर यात्रियों का स्वागत करते हैं, वो स्थान यही है। और आपने वीडियो के अंदर कई बार देखा होगा, जिन्हें आज के समय में पूरे विश्व में, पूरे भारत में दोस्तों बोस के नाम से जाना जाता है। तो ये वो स्थान है जहाँ पर बोस बैठते हैं। जिन अनाथ बच्चों की माएँ गुजर जाती है, उनकी देखभाल करने के लिए भी एक स्पेशली वार्ड यहाँ पर बनाया गया है। जो बछड़े सड़कों के ऊपर अकेले घूमते नजर आते हैं, उनको यहाँ पर लेकर आया जाता है और यहाँ पर उनका ट्रीटमेंट करके देखभाल की जाती है। और स्पेशली देखिए इस तरफ यहाँ पर इनके लिए झूले भी लगाए गए हैं। देखिए कितनी शानदार व्यवस्था है। इन्हें गोपाल के नाम से यहाँ पर जाना जाता है और दो, दो से तीन झूले यहाँ पर लगे हुए हैं। सर्दी का अब समय आ गया है और सर्दियों में गोवंश को सर्दी से बचाने के लिए ये पाल है, उनकी व्यवस्था सबसे पहले देखिए, बड़ी सहज तरीके से इनके अंदर कपूर की गोलियां डालकर गर्मियों के अंदर रखा जाता है और सर्दियों में इन्हें यूज़ किया जाता है। तो किस तरीके से ये पाल यूज़ किए जाते हैं इस तस्वीर में आप देख सकते हैं। साइडों के अंदर इन पाल को लगाया जाता है ताकि जो गोवंश है उनको सर्दी नहीं लगे। तो बड़ी शानदार व्यवस्था, अलग बैग के अंदर इन्हें पैक करके रखा जाता है। बोस को आपने गाड़ी में ज़रूर देखा होगा, वो गाड़ी ये है और साथ में दो जो स्कोट करते हैं, एक प्रेस की टीम होती है और एक स्पेशल अलग जो जिसे आप बॉडीगार्ड बोल सकते हैं। ये तीन गाड़ियां साथ में चलती है। तो ये वाहन है, ये बोस के हैं तीनों के तीनों। और मेन जो जिस गाड़ी को हम कह सकते हैं, जिन्हें आप वीडियो के अंदर देखते हैं, वो ये गाड़ी है। एक रुपए में रूम मिलना एक मजाक वाली बात हो सकती है, लेकिन विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय के अंदर आपको एक रुपए में ये 5 स्टार रेटिंग वाला रूम उपलब्ध मिलेगा, जो बेहद शानदार है। देखिए इसकी व्यवस्था देखिए, बेड देखिए, साफ सफाई, हाइजीन को बेहद तरीके से यहाँ पर मेंटेन किया जाता है। साथ में अटैच बाथरूम आपको मिलेंगे जो बेहद साफ हैं। तुलादान आपने नाम जरूर सुना होगा, ये तुलादान है। इसका मतलब है कि आप अपने वजन के बराबर गोवंश के लिए दान कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से इस चिकित्सालय के अंदर आप अपना दान दे सकते हैं। और ये तुलादान आपको हर किसी जगह पर नहीं मिलता, ये तुलादान विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय के अंदर उपलब्ध है, जो किसी सज्जन ने यहाँ पर करवाया है ऑनलाइन तरीके से। दोस्तों स्क्रीन पर जिस प्रकार आपको दिखाई दे रहा है, इस प्रकार से आप सहयोग के अलग-अलग प्रकार हैं वो चुन सकते हैं। और जो गोदान पात्र नंबर यहाँ पर दिए गए हैं, इन पर कॉल करके या अपने, अ, इच्छा अनुसार आप दान यहाँ पर दे सकते हैं विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय के अंदर। दोस्तों विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय का पूरा टूर आपको कैसा लगा, कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर दें और अपनी इच्छा अनुसार इस विश्व स्तरीय गो चिकित्सालय के अंदर अपना सहयोग जरूर दें। जो नंबर मैंने स्क्रीन के ऊपर लगाए हैं उन पर अपनी इच्छा अनुसार आप सहयोग दे सकते हैं। और मैं कहूँगा कि आप यहाँ पर आकर इस गौशाला को देखें। इस गौशाला को देखने के बाद आपकी इच्छा अपने आप जागृत होगी कि हमें दान करना चाहिए। तो बेहद अनोखा स्थान मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। जरूर आप कमेंट करें, कमेंट के माध्यम से हमें बताएं कोई भी तरह की त्रुटि आपको नजर आ रही हो गौशाला के लिए तो आप जरूर इस कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय दे सकते हैं। बॉस की ये गौशाला आपको कैसी लगी ये भी राय जरूर दें। आज का जो एपिसोड है यहीं समाप्त करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, राम राम।